अगर आपने लाल मिर्च की chutney के साथ खाकरा या फिर मठरी नहीं खाई तो फिर क्या खाया। सर्दियों के मौसम में जब लाल मिर्च, वो भी फ्रेश वाली, भरी तादाद में मिलती है, तब आप इस chutney को बना के स्टोर कर सकते हैं और जब मन किया तब इस पे स्नैक कर सकते हैं। Hello everyone and welcome to Hit Recipes. इस chutney को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पेस्ट तैयार करेंगे। छः फ्रेश लाल मिर्च को मैंने यहाँ पे चॉप करके ग्राइंडर जार में मिला दिया है। उसी के साथ साथ इसे चटाकेदार टेस्टी बनाने के लिए चौदह से सोलह हमने यहाँ पे लहसुन की कलियों को चॉप करके ले लिया है। एक छोटे से टमाटर के टुकड़े करके भी मिला दिए हैं। उसी के साथ साथ इसमें आधा टीस्पून जीरा मिलाएंगे और आधा टीस्पून जितना नमक मिला देंगे। आप चाहें तो नमक बाद में भी ऐड कर सकते हैं। इसे हम बिना किसी पानी के एक स्मूथ और फाइन पेस्ट में इस तरह से तैयार कर लेंगे। अब chutney बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई में डेढ़ टेबलस्पून जितना तेल ले लिया है। तेल की गर्म होते ही उसमें आधा टीस्पून जीरा मिला देंगे। जब जीरा चटकेगा तब एक चुटकी हींग की मिला देंगे और उसी के साथ साथ हम इसमें थोड़े से कड़ी पत्ता भी मिला देंगे। कड़ी पत्ता अच्छे से क्रिस्प हो चुके हैं। अब हम इसमें बनाया हुआ chutney का पेस्ट मिला देंगे। अगर आपको मिक्सर से सारा पेस्ट निकालने में दिक्कत हो रही हो तो आप इसमें एक या दो टेबलस्पून पानी मिला के भी सारे पेस्ट को निकाल सकते हैं। बीच बीच में chutney को हम चलाते रहेंगे और इसे हम कुक करेंगे मीडियम या फिर लो फ्लेम पे। नमक मैंने टेस्ट किया, थोड़ा सा कम लगा तो इसमें मैं और थोड़ा सा नमक ऐड कर रही हूँ। फ्लेवर्स को बैलेंस करने के लिए एक छोटा सा टुकड़ा गुड़ का भी मिला लिया है। आप चाहें तो शक्कर भी मिला सकते हैं गुड़ की जगह पे। आप चाहें तो टमाटर को भी स्किप कर सकते हैं, बट मैंने उसे ऐड किया है क्योंकि उससे chutney में बहुत अच्छा वॉल्यूम आता है और chutney बहुत टेस्टी भी बनती है। टमाटर की जगह आप चाहें तो एक छोटा सा टुकड़ा इमली का यूज़ कर सकते हैं। बीच बीच में इसे चलाते रहिएगा और इसे हमें तब तक पकाना है जब तक chutney अच्छी गाढ़ी ना हो जाए। इस chutney को बना के आप स्टोर भी कर सकते हैं और अगर आपको इसकी शेल्फ लाइफ और ज़्यादा बढ़ानी है तो आप सारे इंग्रेडिएंट्स को पहले रोस्ट कर लीजिए, फिर उसे ठंडा करके इस chutney को ग्राइंड करके फिर इसी तरह से तड़का दे के वापस पकाइएगा। हमारी chutney अच्छे से गाढ़ी हो रही है। इसके साइड से आप देख सकते हैं तेल भी छूटना शुरू हो चुका है और chutney का कलर भी बहुत शाइनी और ग्लॉसी हो चुका है। देखिए, जब chutney के साइड से इस तरह से तेल निकलने लग जाएगा तब हमारी chutney बनके तैयार है। आप chutney को पूरी तरह से ठंडा कर लीजिएगा, फिर इसे एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कीजिएगा और जब मन किया आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। आप इस chutney को लगभग एक महीने तक फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। आप इसे रोटी, खाकरा या फिर अपने कोई भी मील को पेपअप करने के लिए यूज़ कीजिएगा। अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसे share कीजिएगा, चैनल को subscribe कीजिएगा। Thank you.